तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 4th semester के एजुकेशन यानी शिक्षा शास्त्र के most important question and answer के बारे में। जिन जिन भी स्टूडेंट की परीक्षा आने वाले दिनों में लगी है उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में मैंने वो सारे क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और इस वीडियो में क्वेश्चन तो है ही इंपॉर्टेंट, उसके साथ साथ उसका उत्तर भी है, ताकि आपको कहीं भटकने की आवश्यकता न पड़े। तो चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। और ये वीडियो BA 4th semester education यानी शिक्षा शास्त्र वाले स्टूडेंट के लिए महत्वपूर्ण है। देख लीजिए, वर्ष आपका द्वितीय है यानी कि सेकेंड ईयर है, सेमेस्टर आपका चतुर्थ है यानी कि चौथा सेमेस्टर है, सब्जेक्ट आपका एजुकेशन शिक्षा शास्त्र है, प्रश्न पत्र यानी क्वेश्चन पेपर का नाम है शिक्षा का मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य। तो जितने भी क्वेश्चन होंगे शिक्षा का मनोवैज्ञानिक, शिक्षा और मनोवैज्ञानिक से जुड़े होंगे, इस बात को ध्यान रखें। आगे हम बढ़ते हैं अब Question Answer की ओर, ठीक है। तो आज की इस वीडियो का जो सबसे पहला प्रश्न है वो है कि शैक्षिक मनोविज्ञान की परिभाषा दीजिए या फिर शैक्षिक मनोविज्ञान को परिभाषित कीजिए। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। और इसका उत्तर लिखेंगे कि शिक्षा मनोविज्ञान, ठीक है, और मनोविज्ञान की एक अत्यंत महत्वपूर्ण शाखा है यानी कि ब्रांच है। शिक्षा मनोविज्ञान जो है ये मनोविज्ञान की एक बहुत महत्वपूर्ण शाखा है। शिक्षा मनोविज्ञान दो शब्दों शिक्षा तथा मनोविज्ञान के संयोग से बना है, जिसको आप लोग शिक्षा मनोविज्ञान कहते हैं, ठीक है। निसंदेह, बिना किसी संदेह के शिक्षा मनोविज्ञान शब्द का शाब्दिक अर्थ है शिक्षा से संबंधित मनोविज्ञान से है, मतलब कि शिक्षा से संबंधित मनोविज्ञान से है या फिर शिक्षा का संबंध मनोविज्ञान से है। शिक्षा मानव व्यवहार के परिमार्जन से संबंधित रहती है, जबकि मनोविज्ञान मानव व्यवहार के अध्ययन के तौर तरीकों से संबंधित होता है। अतः शिक्षा मनोविज्ञान का शाब्दिक अर्थ मानव व्यवहार के परिमार्जन के तौर तरीके के अध्ययन के रूप में लगाया जा सकता है। दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि मनोविज्ञान वह शाखा है जो मानव व्यवहार के उन्नयन व परिमार्जन से संबंधित होती है, शिक्षा मनोविज्ञान कहलाती है। सिंपल सा परिचय लिखेंगे। निसंदेह शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत मनोविज्ञान के मूल संप्रदाय, ठीक है, संप्रदायों व सिद्धांतों का अनुप्रयोग शैक्षणिक परिस्थितियों में किया जाता है। शिक्षा मनोविज्ञान वास्तव में क्या है? स्टीफन मनो महोदय एक प्रमुख विद्वान है जिन्होंने बताया है कि शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षिक परिस्थितियों के मनोवैज्ञानिक पक्ष का अध्ययन है, जानकारी लेना है, ठीक है। तो इस प्रकार आप परिचय लिखेंगे शैक्षिक मनोविज्ञान या फिर शिक्षा मनोविज्ञान का, ठीक है। शिक्षा के बारे में आप जानते हैं, शिक्षा की परिभाषा अच्छे से आप सभी को मालूम है कि एजुकेशन जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है। और जो मनोविज्ञान है ना, ये मन और व्यवहार का अध्ययन है, ठीक है। मनोविज्ञान में होता ये है मन और व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, उसके बारे में जानकारी ली जाती, सीखा जाता, अध्ययन किया जाता, ठीक है। ये होता मनोविज्ञान। तो I hope आप आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति का उल्लेख कीजिए। भी पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ चुका है, महत्वपूर्ण है। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि मनोवैज्ञानिक शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति को वैज्ञानिक मानते हैं। उनका मत है कि शिक्षा मनोविज्ञान विभिन्न खोजों के लिए वैज्ञानिक विधियों को अपनाता है, यानी कि उसके जरिए उस चीज़ को करता है। उनसे प्राप्त निष्कर्षों के आधार पर, यानी कि कोई चीज़ अगर एनालिसिस की जाएगी तो उसका रिजल्ट निकलेगा, सिंपल सी बात है। तो उनके प्राप्त निष्कर्षों के आधार पर शिक्षा जगत की समस्याओं का व्यवहारिक समाधान प्रस्तुत करता है। साथ ही विद्यार्थियों की उपलब्धियों के संबंध में भविष्यवाणी भी प्रस्तुत करता है। जैसे कि वैज्ञानिक विभिन्न तथ्यों का निरीक्षण एवं परीक्षण करके उनके संबंध में प्राप्त निष्कर्षों के आधार पर किसी सामान्य नियम का प्रतिपादन करता है। ठीक है, तो इस कंप्लीट प्रोसेस को हम शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति को समझेंगे या फिर प्रकृति को जानेंगे। ठीक है, तो इस प्रकार बेसिक सा उत्तर लिखेंगे। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसलिए मैं डिस्कस कर रहा हूँ, बाकी आप अपने अनुसार भी परिभाषा इसकी तैयार कर सकते हैं। ठीक है, कोई भी परिभाषा हो, अगर आप पहली बार या फिर अपरिचित परिभाषा पढ़ेंगे, अपरिचित क्वेश्चन पढ़ेंगे तो एक बार में कोई चीज़ समझ में नहीं आएगी, कम से कम दो से तीन बार आपको पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, तो वही मैं आपको बता रहा हूँ, किसी भी प्रश्न का या फिर किसी भी वीडियो को जो सही समझ में आ रही है दो से तीन बार ज़रूर देखें, और फिर भी नहीं समझ में आ रही तो आप उस क्वेश्चन को उठा लें, ठीक है, और उसका उत्तर गूगल पे सर्च कर लें, उसमें आपको बहुत ही अन्य तरीके की परिभाषा दी जाएंगी। ठीक है, रहेगी परिभाषा एक ही, मतलब तो एक ही रहेगा, लेकिन थोड़ा डिफरेंस रहेगी, आसान भाषा में रहेगी, जो कि आपको आसानी से समझ में आ जाएगी। तो ये प्रश्न महत्वपूर्ण है, उत्तर आप ये तैयार करें या फिर अन्य कोई इंटरनेट से सर्च करके पढ़ सकते हैं। ठीक, उत्तर। अगला प्रश्न है कि शिक्षा और मनोविज्ञान में संबंध स्थापित कीजिए, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है। तो शिक्षा व्यवहार में परिवर्तन लाने को कहते हैं, यानी कि शिक्षा जो है, ठीक है, शिक्षा व्यवहार में परिवर्तन लाने को कहते हैं। तो ध्यान रखेंगे व्यवहार, उसके बाद लिखेंगे व्यवहार में परिवर्तन लाने का तात्पर्य यह है कि व्यवहार को आदर्श रूप प्रदान करना, किसी का आइडियल मानना, आइडियल मानना, ठीक है, आदर्श रूप मतलब एक अच्छा रूप। इसी प्रकार से शिक्षा के विभिन्न उद्देश्य हैं, हैं, लेकिन किसी भी उद्देश्य की प्राप्ति हेतु वह आवश्यक है कि व्यवहार में परिवर्तन हो। ठीक है, व्यवहार में परिवर्तन हो, बदलाव हो। व्यवहार में परिवर्तन तभी संभव है जब उसके स्रोतों और कारकों का ज्ञान हो। क्योंकि मनोविज्ञान के अध्ययन का विषय व्यवहार है और शिक्षा व्यवहार में परिवर्तन है, अतः इन दोनों के आपसी संबंध इस प्रकार हैं, इनके बारे में आप लिखेंगे। कुल मिला के प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। शिक्षा और मनोविज्ञान में डिफरेंस, शिक्षा और मनोविज्ञान में संबंध पक्का फंसेगा, ध्यान रखेंगे।
अगला प्रश्न है कि शिक्षा मनोविज्ञान के सामान्य उद्देश्य क्या है? तो शिक्षा जो मनोविज्ञान है इसके कुछ उद्देश्य है, क्योंकि भाई शिक्षा मनोविज्ञान आप क्यों पढ़ते हैं, शिक्षा मनोविज्ञान के बारे में आप क्यों अध्ययन करते हैं, तो इसके कुछ उद्देश्य हैं, उनके बारे में जानते हैं। तो उत्तर लिखना है, शिक्षा मनोविज्ञान का सामान्य उद्देश्य है संगठित तत्वों का सामान्य नियमों का ऐसा संग्रह प्रदान करना जिसकी सहायता से शिक्षक सांस्कृतिक तथा ठीक है, व्यावसायिक लक्ष्यों को अधिक से अधिक प्राप्त कर सके। ठीक है, तो जो टीचर है यानी कि शिक्षक है वो संस्कृत मतलब जो हमारे कल्चर है, रीति रिवाज प्लस व्यावसायिक यानी कि बिजनेस रिलेटेड जो भी नॉलेज होती है, ज्ञान होता है, उसका अधिक से अधिक वो अध्ययन करे और अधिक से अधिक उस चीज़ के बारे में जानकारी हो। ठीक है, उस लक्ष्य को अधिक से अधिक प्राप्त कर सके, वो चाहे रीति रिवाज का क्षेत्र हो या फिर किसी बिजनेस का या फिर किसी व्यवसायिक चीज़ का हो। ठीक है, तो उसके बारे में अधिक से अधिक जानकारी होनी चाहिए। ठीक है, वो प्राप्त कर सके। और शिक्षा मनोविज्ञान के कुछ सामान्य उद्देश्य जो प्रस्तुत हैं आप लोगों के समस्त। ठीक है, तो पहला है कि ऐसे सिद्धांत या फिर ऐसे सिद्धांतों तथा तथ्यों की खोज जिनसे व्यक्तित्व के विकास में सहायता प्राप्त हो सके, यानी कि किसी की पर्सनालिटी, किसी के जो रहने सहने बोलने का तरीका है उसमें कुछ सहायता प्रदान कर सके। ठीक है, सहायता मिले। अगला है कि शिक्षण विधि में सुधार लाना, यानी कि जो, जो टीचरों के माध्यम से बच्चों को शिक्षा दी जाती है, ठीक है, तो उन जो टीचर बच्चों को जिस पैटर्न से पढ़ा रहे हैं, जिस विधि से पढ़ा रहे हैं, उसमें कुछ उदाहरण के साथ साथ प्रस्तुत करें और प्लस उसका एक उदाहरण तो बताएं, साथ साथ उसको लाइव एक ग्राफिक के माध्यम से प्रस्तुत करें, मतलब कि शिक्षण विधि में सुधार लाना, परिवर्तन लाना। ठीक है, अगला है कि शिक्षक को शिक्षण कार्य में सहायता देना, शिक्षक को शिक्षण जो उसके कार्य हैं उसमें सहायता देना, ये बहुत बड़ा उद्देश्य है। सांस्कृतिक तथा व्यावसायिक उद्देश्यों की प्राप्ति में सहायता पहुंचाना, ये भी बहुत ज़रूरी है। बालक के व्यक्तित्व का विकास करना, यानी कि बालक जो है उसके व्यक्तित्व का, पर्सनालिटी का, बोलचाल, रहन सहन, आना जाना, ड्रेस सेंस, ठीक है, हेयर कट, ठीक है, कांटेक्ट, बात करने का ढंग, ये सब चीज़ में होती हैं, व्यक्तित्व में आती है, यानी कि जिसको पर्सनालिटी बोलते हैं। ठीक है, तो इन सभी का विकास होना चाहिए। तो ये कुछ प्रमुख शिक्षा मनोविज्ञान के सामान्य उद्देश्य हैं जो कि होने ही चाहिए। और आई होप आपको समझ में आया होगा। महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। मैं आपको आज की इस वीडियो में वही सारे क्वेश्चन बताने का प्रयास कर रहा हूँ जो पिछले गत वर्षों में पूछे जा चुके हैं और इस बार आने की संभावना है। अगला प्रश्न है कि शिक्षा मनोविज्ञान का विषय क्षेत्र बताइए। तो विषय क्षेत्र के बारे में जानते हैं। शिक्षा मनोविज्ञान का विषय क्षेत्र अत्यधिक व्यापक है। इसके अंतर्गत विद्यार्थी यानी कि जो स्टूडेंट होते हैं, अध्यापक मतलब टीचर, शिक्षण यानी कि जो पढ़ाई, शैक्षिक समस्याएं, विधियां, निर्देशन तथा परीक्षण और प्रमापन आदि सभी कुछ आ जाता है।
इसका विस्तार इतना अनिश्चित है कि आज तक इसकी सीमा निर्धारित नहीं की जा सकी, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि शिक्षा जो है वो किसी भी उम्र में ली जा सकती है और शिक्षा की कोई लिमिटेशन नहीं है, क्योंकि ये एक मान सकते हैं एक महासागर है, ठीक है। तो आप इसको कभी कंप्लीट ही नहीं कर सकते शिक्षा को। कोई भी इंसान कभी भी परफेक्ट नहीं हो सकता कि हाँ भैया हर क्षेत्र में हमको नॉलेज हो गई या शिक्षा से हम परफेक्ट है, ऐसी कोई चीज़ नहीं जिसको हमको मालूम ना हो। तो हर इंसान, ठीक है, हर क्षेत्र में परफेक्ट नहीं हो सकता और ना ही हुआ है ना ही हो सकता है, क्योंकि इसका जो क्षेत्र है ये बहुत बड़ा है, ठीक है। आप किस किस क्षेत्र में नॉलेज गेन करेंगे, आपकी ए, लाखों पीढ़ियाँ कम पड़ जाएंगी, ठीक है। तो इस वजह से ए, इसका जो क्षेत्र है बहुत बड़ा है, जो कि मैं आपको फिर से एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ। शिक्षा मनोविज्ञान विषय जो विस्तार है अत्यधिक व्यापक है। अत्यधिक व्यापक का मतलब कि बहुत बड़ा है, व्यापक है, ठीक है। इसके अंतर्गत यानी शिक्षा मनोविज्ञान के जो विषय क्षेत्र में बहुत सारी चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है। विद्यार्थी भी आएंगे, टीचर भी आएंगे, जो शिक्षा आपको मिलती है जिस भी माध्यम से वो भी आ जाएगा, ठीक है। और इसकी समस्याएं भी आ जाएंगी, ठीक है। जो निर्देशन करते हैं, जो उसका परीक्षण करते हैं, ठीक है, और जो प्रमापन करते हैं, ये सब कुछ आ जाएगा विषय क्षेत्र के अंतर्गत। मनोविज्ञान विषय क्षेत्र के अंतर्गत ये सब चीज़ें आ जाएंगी और इसका जो क्षेत्र है वो अनिश्चित है और इसकी आज तक कोई सीमा निर्धारित नहीं हो सकी। इस प्रकार परिचय लिखेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट वांटेड क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि शैक्षिक मनोविज्ञान के अध्ययन की विधियां, यानी कि शैक्षिक मनोविज्ञान के बारे में अगर आपको जानकारी लेना है, ठीक है, अध्ययन करना है, सीखना है, तो कुछ उसकी विधियां होती हैं। तो वो विधियाँ जो विधियां हैं वो यहाँ पर महत्वपूर्ण कुछ मानी गई हैं, जो कि आप लोगों के समस्त निम्नवत हैं। एक एक करके हम आपको बता रहे हैं। पहली जो विधि है, ठीक है, अंतर्दर्शन विधि, ठीक है, अंतर्दर्शन विधि। दूसरी है निरीक्षण विधि, तीसरी है प्रयोगात्मक विधि, तुलनात्मक विधि, विकासात्मक विधि, ठीक है, और जीवन वृत्त अध्ययन विधि, ठीक है, निदानात्मक विधि, मनोविश्लेषणात्मक विधि एवं सांख्यिकीय विधि। तो ये कुछ प्रमुख विधियां हैं जिनके माध्यम से आप शैक्षिक मनोविज्ञान का अध्ययन कर सकते हैं। और ये पॉपुलर क्वेश्चन है, वांटेड क्वेश्चन है, एग्जाम में आने की पूरी संभावना, तो ध्यान रखेंगे, नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न है कि विकास की अवस्थाएं बताइए, यानी कि जो इंसान का विकास होता है उसके बारे में आपको बताना है। चलिए जानते हैं उत्तर। तो विकास की विभिन्न अवस्थाओं के संबंध में मनोवैज्ञानिकों एवं शरीर विज्ञान वेत्ताओं में मतभेद हैं, यानी कि अलग-अलग विद्वान ने, अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों ने अलग-अलग विकास की अवस्थाएं बताई हैं, ठीक है।
तो उन लोगों के अलग अलग मतभेद हैं, परंतु डॉक्टर एक, एक प्रमुख विद्वान जिनका नाम है डॉक्टर अर्नेस्ट जोन्स द्वारा बताया गया है कि विकास की विभिन्न अवस्थाओं का विभाजन अधिक उपयुक्त माना गया है, यानी कि सबसे ज़्यादा जो माना गया, सबसे ज़्यादा जो प्रचलित है वो ये है कि शैशवावस्था जो होती है बच्चों की वो मानी जाती है जन्म से, जन्म से लेकर पाँच वर्ष तक की उम्र को हम शैशवावस्था के नाम से जानते हैं। जब बच्चा छः से लेकर बारह वर्ष तक रहता है तो उस अवस्था को बाल्यावस्था कहा जाता है। जब वही व्यक्ति एक लड़का मतलब कि मतलब कि बच्चा जो मतलब जब थोड़ा बढ़ बड़ा हो जाता है तो किशोरावस्था में आ जाता है। तो किशोरावस्था की जो उम्र है वो बारह से लेकर अट्ठारह वर्ष के बीच में अगर कोई बच्चा है तो वो किशोरावस्था कहलाएगी, ठीक है। और वही जब अट्ठारह वर्ष के बाद की जितनी भी आयु होगी, जितनी भी उम्र होगी, उसको हम प्रौढ़ावस्था के नाम से जानते हैं। तो ये विकास की अवस्थाएँ हैं, ये आपके जो जीवन की, ठीक है, विकास की अवस्थाएँ हैं। तो ध्यान रखेंगे, पॉपुलर क्वेश्चन है, जानना चाहिए आपको, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि विकास के विभिन्न पक्ष कौन-कौन से हैं, ठीक है। तो यानी कि किसी भी चीज़ का विकास होता तो उसके पक्ष कौन-कौन से हैं, तो ध्यान से सुनेंगे। विकास की विभिन्न अवस्था में बच्चों में अनेक प्रकार के परिवर्तन होते हैं, यानी कि जैसे जैसे उसकी अवस्था बढ़ती है तो उसमें परिवर्तन आपको देखने को मिलता है, ठीक है। जैसे कि आप छोटे थे तो आपके छोटे हाथ पैर थे, ठीक है, बोलने की मतलब बोल नहीं पाते थे, तो धीरे धीरे आप बड़े हुए, बोलना जाने, हाथ के पैर पे बड़े हुए, दाढ़ी मोछ आ गई, ठीक है, शादी हो गई। तो इस तरह का जो प्रोसेस होता है, ठीक है, तो वही बताया जा रहा है विकास की विभिन्न अवस्थाओं में बच्चों में अनेक प्रकार के परिवर्तन देखने को मिलते हैं। विकास की विभिन्न अवस्था के जो मुख्य पहलू हैं उन्हें अधोलिखित रूप में अपस-, अस्प-, मतलब कि स्पष्ट किया गया है कि कौन-कौन सी चीज़ें आपको परिवर्तन देखने को मिलती है। तो पहला तो है विकास, शारीरिक विकास, यानी कि बच्चा जब पैदा होता है तो भैया वो छोटा रहता है, उसके बाद वो बढ़ता है, एक साल का होता है तो और बढ़ता है, दो साल का होता है, पाँच साल का होता है, दस साल का होता है तो भैया बड़ा हो जाता है, हाथ पैर भी बड़े हो जाते हैं, अच्छे से बोलना जानने लगता है। मानसिक विकास मतलब कि वो कहाँ तक सोच पा रहा है, कहाँ तक किसी चीज़ को एनालिसिस कर पा रहा है, कोई बात किसी से शेयर कर रहा है, तो वो मानसिक विकास होगा, उसके अंदर कितनी क्षमता है बात करने की, किसी से चीज़ से किसी चीज़ को शेयर करने की, समझने की। सामाजिक विकास मतलब वो अगर समाज में रह रहा है, लोगों के बीच रह रहा है, तो उनको बातों को कैसे स्वीकार करता है, उनको बातों को कैसे अप्लाई करता है, उनकी समाज के जो सिस्टम होता है उसको कैसे समझता है, कैसे जानता है, ये सब आ जाएगा। उसके बाद संवेगात्मक विकास आ जाएगा। तो इस तरह आप लिखेंगे विकास के विभिन्न पक्षों के बारे में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि मानव विकास से आपका क्या अभिप्राय है। तो मानव विकास के बारे में आपको मालूम है कि दिन प्रतिदिन मानव का विकास होता जाता है। आप परिचय जानेंगे तो आपको अच्छे समझ में आएगा, जानेंगे, उत्तर लिखेंगे। अगर प्रश्न आया तो मानव विकास का अध्ययन शिक्षा मनोविज्ञान का महत्वपूर्ण पार्ट है, यानी कि अंग है। एक शिक्षक को बालक की अभिवृद्धि के साथ साथ उसमें होने वाले विभिन्न प्रकार के विकास तथा उसकी विशेषताओं का ज्ञान होना जरूरी यानी कि आवश्यक है, तभी वह शिक्षा की योजना का क्रियान्वयन विकास तथा अभिवृद्धि के संदर्भ में कर सकता है। विकास का संबंध जो है वो अभिवृद्धि से अवश्य होता है, पर यह शरीर के अंगों में होने वाले परिवर्तन को विशेष रूप से व्यक्त करता है। ठीक है, जब बच्चा जैसे जैसे बड़ा होता है, जैसे व्यक्ति बड़ा होता है, मनुष्य बड़ा होता है, उसके शरीर में परिवर्तन आपको देखने को मिलते हैं। ये आप सभी को अच्छे से परिचित हैं। ठीक है, उदाहरण के लिए हड्डियों के आकार में वृद्धि होती है, पर कड़ी हो जाने के कारण उनके स्वरूप में परिवर्तन भी हो जाता है। इस प्रकार विद्या में अभिवृद्धि का अभाव सदैव निहित रहता है। विकास की प्रक्रिया गर्भाधान से प्रारंभ होकर जन्म के बाद तक चलती रहती है, जिसमें बच्चे का शारीरिक, मानसिक, सामाजिक विकास आदि होता है। एक प्रमुख विद्वान जिनका नाम है हरलोक, इनके शब्दों में विकास आम वृद्धि तक ही सीमित नहीं है, इसके बजाय इसमें प्रौढ़ावस्था के लक्ष्य की और परिवर्तन प्रगतिशील क्रम निहित है। विकास के परिणामानुसार व्यक्ति में नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताएं प्रकट होती हैं, मतलब कि नई नई जानकारी, नई नई योग्यताएं, नई नई जानकारी अध्ययन करता है, सीखता है। ठीक है, अलग अलग और नए नए टैलेंट आ जाते हैं। तो ये सब चीज़ें होती हैं, जैसे जैसे मनुष्य का विकास होता है वैसे वैसे ये चीज़ें आने लगती हैं। महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि भैया अभिवृद्धि एवं विकास में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो एक तरफ रखा गया है अभिवृद्धि को यानी कि ग्रोथ को, और दूसरी तरफ रख, दूसरी तरफ रखा गया विकास यानी कि डेवलपमेंट को। तो सबसे पहले आपको अभिवृद्धि देखना है। तो अभिवृद्धि में होता यह है कि विशेष उम्र तक यानी कि आयु तक चलने वाली प्रक्रिया है, जबकि जो विकास है जन्म से मृत्यु तक चलने वाली प्रक्रिया है। उसके बाद अभिवृद्धि में परिणात्मक परिवर्तन को अभिव्यक्त कहते हैं, जबकि गुणात्मक, जबकि विकास में गुणात्मक एवं परिणात्मक पक्षों की अभिव्यक्त है। अभिवृद्धि में वृद्धि विकास का एक चरण है, जबकि विकास में, विकास में वृद्धि भी सम्मिलित है। उसके बाद चार नंबर अंतर है, रेफरेंस है कि परिवर्तनों को देखा तथा नापा जा सकता है, जबकि विकास में परिवर्तनों को अनुभव किया जा सकता है और नापा नहीं जा सकता है। उसके बाद अभिवृद्धि में केवल शारीरिक परिवर्तन को प्रकट करता है, जबकि विकास जो है ये संपूर्ण पक्षों के परिवर्तन को संयुक्त रूप से प्रकट करता है। तो इस प्रकार लिखेंगे अभिवृद्धि और विकास में डिफरेंस। अब इसी तरह क्रियात्मक विकास क्या है, ठीक है, सीखने की परिभाषा, इसी तरह के शिक्षण एवं अधिगम में संबंध, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार आ चुका है। तो इस प्रकार के प्रश्न और उसके उत्तर आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत हैं। ये पूरी की पूरी पीडीएफ हम Telegram व्हाट्सएप पे डाल देंगे, तो पीडीएफ डाउनलोड करके या फिर आप हमें मैसेज करके प्राप्त कर लीजिएगा, तो तैयार कर लीजिएगा। बाकी ज़्यादा हम आगे नहीं बढ़ेंगे क्योंकि समय है नहीं, इसलिए आप ये पीडीएफ हमारे Telegram व्हाट्सएप पे प्राप्त कर सकते हैं। ये आपका अपना चैनल success2u है, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।